एलो गाईज, विलकम बैक तो मैं चैनल विग्या सायंस अगेड में जहापे हम लोग मेडिकल के सभी अपडेट के बारे में बात करते हैं तो गाईज, यहाँ पे इंपॉर्टन अपडेट है बहुत सारे बच्चों के दिल में थोड़ा सा कन्फ्यूजन है एक्जाम टाइम से रिलेटेड तो यह जो वीडियो रहेगा पूरा इन डिप्ट आपको सलूशन मिलेगा क्या एक्जाम का टाइमिंग चेंज हो गया है उसके रिलेटेड ओके साथ ही में बात करेंगे यहाँ पर जो भी पच्छे नीट यूजी के लिए प्रिपरेशन कर रहे है तो आप लोग अनकेडमी पे आके नीट के यूजी एज वेलेज पीजी के जितने भी लेक्चर से वह फ्री में देख सकते हो बहुत सारे स्पेशल क्लासेस रहते हैं जो कि फ्री रखते हैं साथ ही में अ अनकेडमी कॉमबैक स्कॉलर्शिफ टेस्ट भी होता है जो कि एवरी संडे होता है एट 11 अम जहां पर आप पाच करोड़ तक का स्कॉलर्शिफ जीत सकते हो सपोज अभी आप जो मेडिकल स्टुडेंट हो उनके कोई भाई बहन या अधर कोई फ्रेंड से आप उनको जरू आनकेडमी के बारे में यह जो है टेस्ट आपको जरूर देना चाहिए अभी आते हैं आज का जो टॉपिक है एक्जान टाइमिंग तो सबसे पहले यहां पर मैं बता दू कि mcq पैटन अभी जो 28 अफ से शुरू हो रहा है उसके लिए mcq पैटन वैलिड है वैलिड रहेग ठीक है बीच में भी स्टुडेंट को ऐसा भी लग रहा है कि mcq यह साल नहीं है अगले साल वाले पैटन में तो ऐसा कुछ नहीं है पहली चीज़ mcq है mcq आपको करने है दूसरी चीज बच्चों को यह डाउट है कि omr शीट जैसे आपको नीट के एक्जाम में एक omr मिल लिखना है बच्चों को mcq कैसे लिखना है वह भी नहीं या था अभी तक तो answer में किसी ने मुझे इंस्टाग्राम पर यह भी पूछा था कि क्या सिर्फ option लिखना है या फिर option के साथ answer लिखना है तो हम लोग 10 11 12 से करते हा रहे अगर आपका option है a brain तो आपको पूरा का इसे आपको लिखना है ठीक है otherwise सिर्फ आप लिखोगे marks जाएगा सिर्फ आप answer लिखोगे marks जाएगा तो आपको लिखना है option and option के साथ answer ठीक है दूसरी चीज 20 मार्क के जो mcq है उसके लिए आपको 20 मिनिट एक्स्ट्रा दिये जाएंगे ऐसा बीच बीच में बोला जा रह है तो आपको extra minutes extra time जो है नहीं मिलने वाला तो आपका जो regular time schedule रहेगा उसमें ही आपका paper होगा तो यह था आज का update कि आपको कोई भी extra time नहीं दिया जाएगा MHS के तरफ से तो paper on time रहेगा mcq कैसे लिखना है यह भी मैंने बता दिया mcq कैसे करना है उसके बारे मैं भी next video मे जरूर बताओंगा अगर आपको यह video informative लगा अपने फ्रेंड के साथ शेयर करो और विग्यान सायंस अकेडमी पेज को पॉलो करो thank you so much guys